हेलो बच्चों, आप सभी कैसे हो? मुझे विश्वास है, आशा है आप सभी लोग अच्छे होंगे, खुश होंगे और सेफ होंगे। बच्चों, मेरा नाम धनंजय सिंह है और मैं इतिहास विषय का अध्यापक हूँ और मैं दिल्ली के कई संस्थाओं से जुड़ा हुआ हूँ और आज आपके साथ हम सामान्य अध्ययन का एक सबसे महत्वपूर्ण भाग इतिहास माना जाता है, उसके साथ हम क्लास को शुरू करेंगे। बच्चों, पठन पाठन शुरू करने से पहले कुछ आधारभूत बातें होती है जिसका भी महत्व आपकी सफलता में होता है। तो आइए सबसे पहले उन बातों पर हम प्रकाश डालते हैं जिनका महत्व अध्ययन से कहीं भी कम नहीं। उसमें सबसे पहला भाग है बच्चों कि जिस परीक्षा में आप अपीयर होने जा रहे हो उस परीक्षा का सिलेबस क्या है, उसका पाठ्यक्रम क्या है। नंबर वन, सिलेबस अर्थात उसका पाठ्यक्रम क्या है। जो दूसरा आधारभूत शर्त होता है वो है कि उस परीक्षा में पिछले 10 सालों में, 15 सालों में पूछे जाने वाले प्रश्नों का नेचर क्या है। उन प्रश्नों के माध्यम से जो आयोग है, चाहे यूपीएससी हो, चाहे स्टेट पीसीएस आयोग हो, इन आयोगों का अभ्यर्थियों से क्या अपेक्षा होता है, ये सारे आयोग बच्चों में क्या ढूंढते हैं, क्या खोजते हैं, किन बच्चों को चयनित करते हैं या चयन करने के लिए मन बनाते हैं। यानी प्रश्नों का स्वरूप। और तीसरा हमारा जो कारक होता है कि हम अध्ययन कैसे करेंगे, हमारी यात्रा कैसे होगी, हम कैसे शुरू करेंगे ताकि हमारा गंतव्य हमें प्राप्त हो जाए। ध्यान दीजिए, दुनिया में जो भी अपने मकसद में कामयाब हुआ है, सफल हुआ है, उसके सफलता के पीछे कुछ रणनीति होती है।
हम निसंदेह मेहनत करते हैं, लेकिन हम यदि यह नहीं जानते हैं कि परिश्रम का सही दिशा क्या है, उसका कार्य पद्धति क्या है, उसका कार्य योजना क्या है, तो हम क्षमता होने के बाद भी, संसाधनों के होने के बाद भी हम अपने आप को असफल पाते हैं। इसलिए तीसरा बिंदु भी अति महत्वपूर्ण है, और वो है कि अध्ययन कैसे किया जाए, अध्ययन कैसे किया जाए, कैसे किया जाए। इन तीनों बातों पर हम बहुत अधिक समय नहीं लेंगे, हमारा प्रकाश बहुत थोड़ा होगा लेकिन सारगर्भित होगा, संक्षिप्त होगा लेकिन सारगर्भित होगा। जहां तक सिलेबस का प्रश्न है तो स्वाभाविक है कि बच्चे ऐसा बहुत कम ही होंगे जो इतना बड़ा सपना देखते होंगे कि हम कलेक्टर बनेंगे, हम एसडीएम बनेंगे। वे बच्चे कभी सिलेबस नहीं देखे होंगे, यह मुझे विश्वास नहीं होता है। तो यदि आपने सिलेबस देखा होगा तो आप देखे होंगे कि यूपीएससी में या पीसीएस परीक्षा में, यूपीपीसीएस या उत्तराखंड पीसीएस या बीपीएससी, इन परीक्षाओं में जो सिलेबस है, जो परीक्षा का पैटर्न है, वह सामान्य तौर पर तीन भागों में विभाजित किया जाता है। जैसे प्रारंभिक परीक्षा, और दूसरा होता है मुख्य परीक्षा, और दूसरा होता है मुख्य परीक्षा। जो प्रारंभिक परीक्षा होता है उसका नेचर ऑब्जेक्टिव है। क्या है? ऑब्जेक्टिव है। जबकि जो मुख्य परीक्षा है उसका नेचर सब्जेक्टिव है। ये क्या है? सब्जेक्टिव है। यानी पहले परीक्षा में केवल सही विकल्पों का चयन करना होता है, जबकि मुख्य परीक्षा में आपका ज्ञान की गहराई क्या है, आपने क्या पढ़ा है, आपने क्या सीखा है, उसका मीमांसा किया जाता है। तो है तो दोनों परीक्षा इंपॉर्टेंट। ये प्रवेश द्वार है, यहां से प्रवेश मिलेगा तभी जाकर के आप यहां पहुंचेंगे, यही रोक जाएंगे, रोक दिए जाएंगे तो यहां आप पहुंच ही नहीं पाएंगे। तो है तो दोनों महत्वपूर्ण, ध्यान दीजिए। अब जहां तक इन दोनों परीक्षाओं में इतिहास का पोजीशन क्या है, इतिहास का कंट्रीब्यूशन क्या है, तो हम देखते हैं बच्चों कि जो प्री एग्जाम है यानी जो प्रारंभिक परीक्षा है उसमें इतिहास विषय के अंतर्गत आप देखोगे कि प्राचीन भारत, इसे मिटा देते हैं हम, प्राचीन भारत यानी एंशिएंट इंडिया, मध्यकालीन भारत यानी मेडिवल इंडिया और आधुनिक भारत यानी मॉडर्न इंडिया, इन तीनों को रखा गया है। जबकि मुख्य परीक्षा में सामान्य तौर पर आधुनिक भारत, विश्व इतिहास और कला, संस्कृति एवं विरासत को रखा गया है, विरासत को रखा गया है। ये आपका मुख्य परीक्षा हो गया यानी मेंस हो गया, और ये हो गया प्रीलिम्स हो गया यानी प्रारंभिक परीक्षा हो गया। किसके लिए? यूपीएससी। किसके लिए? UPPCS, UPPCS, ठीक है, राइट। अब इस सेशन में हम लोग सबसे पहले अध्ययन शुरू करेंगे आधुनिक भारत का। आपके मन में एक सवाल होगा, स्वाभाविक है होना भी, कि प्राचीन भारत से क्यों नहीं कर रहे हैं? प्राचीन भारत से हम इसलिए नहीं कर रहे हैं क्योंकि प्राचीन भारत का जो रोल है बहुत सीमित है, मध्यकालीन भारत का जो भूमिका है बहुत सीमित है। यहां देखेंगे प्री में और यहां देखेंगे कला, संस्कृति और विरासत में। यदि हम प्रश्नों को देखें कि इतिहास के इन सेगमेंट में किस सेगमेंट में से अधिक सवाल पूछे जाते हैं, तो वहां भी हम देखते हैं कि आधुनिक भारत की स्थिति जो है इन दोनों की अपेक्षा ज्यादा मजबूत दिखाई देती है। वो कैसे?
प्री में देखेंगे आप, यानी प्रारंभिक परीक्षा में देखेंगे, कुल सवाल कितने हैं? सौ। प्रश्नों की संख्या कुल कितना है? सौ। और सौ में से लगभग बीस से लेकर और पच्चीस क्वेश्चन होते हैं इतिहास से। कहां से होते हैं? इतिहास से। इस पच्चीस में से रेशियो आप देखेंगे तो आधुनिक भारत का रेशियो कितना है? लगभग बारह से पंद्रह क्वेश्चन, लगभग बारह से पंद्रह क्वेश्चन आधुनिक भारत का। और शेष जो है, जो शेष प्रश्न है वह एंशिएंट से है और मेडिवल से है। नंबर एक, इसलिए हम फोकस करना चाहते हैं आधुनिक भारत पर। और दूसरा इसलिए कि मुख्य परीक्षा जब दे, देने आप जाते हैं तो वहां भी आधुनिक भारत की भूमिका अधिक हमें प्रभावकारी दिखाई देती है। और तीसरा कारण है बच्चों कि आधुनिक भारत का सिलेबस थोड़ा बड़ा है, बड़ा भी है, इंटरेस्टिंग भी है। इसलिए हमारा प्रयास होता है कि सबसे पहले हम लोग आधुनिक भारत से क्लास को शुरू करें। पढ़ना तो हमें सबको है, ठीक है। तो आइए हम आधुनिक भारत से क्लास शुरू करते हैं। देखिए, आधुनिक भारत, आधुनिक भारत से संबंधित किसी टॉपिक पर विचार करने से पहले जरूरी है कि हम ये जानें कि आधुनिक भारत में हमें पढ़ना क्या है, कौन-कौन से टॉपिक्स हैं जिनका हमें अध्ययन करना होगा। ध्यान दीजिए। और दूसरी बात कि क्लास के साथ ही साथ हम चाहते हैं कि आप घर पर भी आप सेल्फ स्टडी करने का प्रयास करेंगे, ताकि क्लास के साथ साथ आपका स्वयं का भी एक प्रिपरेशन होता रहेगा। इसके लिए बच्चों आप जो एनसीईआरटी है, एनसीईआरटी है, ओल्ड एनसीईआरटी है, पुरानी वाली एनसीईआरटी है आधुनिक भारत की, जिसे लिखा है विपिन चंद्रा ने लिखा है। इसका लेखक कौन है? Bipin Chandra. Class twelve, class twelve इस एनसीईआरटी को आप ले सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन एनसीईआरटी है, बहुत ही सुंदर है। और क्लास के साथ ही साथ आप इसको पढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि आपकी प्रगति बहुत तीव्र गति से हो रही है। ठीक है, तो आइए, आधुनिक भारत में हमें बेसिकली दो सेगमेंट का हमें अध्ययन करना होगा। पहला, 1757 से लेकर के 1947 तक। 1757 से कहां तक? 1947 तक, यानी राज से स्वराज्य तक, राज से स्वराज्य तक। राज का मतलब ब्रिटिश एम्पायर, इसका मतलब क्या है? ब्रिटिश साम्राज्य हो गया, साम्राज्य हो गया। और स्वराज्य का मतलब स्वतंत्रता, इंडिपेंडेंस, यानी लिबरेशन, स्वतंत्रता। 1757 से लेकर के 1947 तक ये हमें आधुनिक भारत का पहला सेगमेंट होगा। जो दूसरा सेगमेंट है वह है, उसको कहते हैं हम पोस्ट इंडिपेंडेंस, यानी 1947 के बाद, 1947 के बाद भारत का इतिहास, भारत का इतिहास जिसको हम कहते हैं India after Gandhi, India after Gandhi, India after Gandhi, यानी गांधी के बाद भारत। आपने देखा है, एक किताब भी लिखा गया है इसके ऊपर, आपने पढ़ा भी होगा। बहुत ही एक फेमस हिस्टोरियन है, उनका नाम है रामचंद्र गुहा। रामचंद्र गुहा का यह किताब है इंडिया आफ्टर गांधी, बहुत ही अच्छा किताब है, इसके लिए इसको आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो आइए बच्चों, सबसे पहले हम लेते हैं राज से स्वराज्य तक की कहानी, ठीक है। इसके लिए आप जो ई एनसीईआरटी है विपिन चंद्रा वाली, इसको कंसल्ट कर सकते हैं इसके लिए, है ना, ठीक है। तो आइए सबसे पहले लेते हैं हम राज से स्वराज्य तक, राज से स्वराज्य तक, यानी 1757 टू 1947।
सबसे पहले हमें देखना होगा इस पूरे जो लंबा अवधि है, लगभग आप देख सकते हैं बहुत बड़ा अवधि है, इस अवधि में जो परिवर्तन हुए, जिन नीतियों का निर्माण ब्रिटिश साम्राज्य के द्वारा किया गया, जो भारतीय लोगों ने संघर्ष किया, जो भारत का शोषण हुआ, उसके लिए जरूरी है कि हम ये देख लें कि इस इतिहास के सेगमेंट के अंतर्गत हमें किन-किन टॉपिक का अध्ययन करना होगा, ताकि हम क्रमिक रूप से जितने भी महत्वपूर्ण घटनाएँ हैं उनके ऊपर हम प्रकाश डाल सकें। तो आइए सबसे पहले हम सिलेबस नोट करते हैं। इसमें सबसे पहला हमारा अध्याय होगा, चैप्टर होगा, भारत में यूरोपीय कंपनियों का आगमन, कंपनियों का आगमन, आगमन। इसके अंतर्गत हम लोग अध्ययन करेंगे कि पुर्तगाली कंपनी हो गया, डच कंपनी हो गया, ब्रिटिश हो गया, डेनिश हो गया और फ्रांसीसी हो गया, और फ्रांसीसी हो गया। यानी भारत में व्यापार करने के लिए यूरोप से कई कंपनियों का भारत में आगमन हुआ, पुर्तगाली, डच, ब्रिटिश, डेनिश और फ्रेंच। इस अध्याय में हम लोग अध्ययन करेंगे कि इन, इन कंपनियों के द्वारा भारत में कहां-कहां पर अपनी फैक्ट्रियाँ स्थापित किया गया, भारत में इनका कौन सी कार्यविधि थी, इनकी नीतियाँ क्या थी, भारतीय समाज को, राजनीति को, अर्थव्यवस्था को, संस्कृति को इन कंपनियों ने किस तरह से प्रभावित किया, हम इसके बारे में इस अध्याय में अध्ययन करेंगे। इसके बाद हमारा दूसरा अध्याय होगा कि भारत में ब्रिटिश साम्राज्य का विस्तार, भारत में ब्रिटिश साम्राज्य का विस्तार।
इसके अंतर्गत हम अध्ययन करेंगे इन कंपनियों में से किस तरह से एक कंपनी जो इंग्लैंड की थी, ब्रिटिश कंपनी, उसके द्वारा किस तरह से भारत में अपने साम्राज्य का विस्तार किया गया। यानी बंगाल, मैसूर, मराठा और पंजाब और पंजाब। यानी इस अध्याय में हम लोग अध्ययन करेंगे कि ब्रिटिश कंपनी का बंगाल पर अधिकार कैसे स्थापित हुआ, बंगाल के बाद मैसूर, उसके बाद मराठे, उसके बाद पंजाब में किस तरह से ब्रिटिश कंपनी ने अपने साम्राज्य का विस्तार किया, उन क्षेत्रों को अपने अधिकार में ले लिया। ठीक है, अब आइए हम देखते हैं तीसरा अध्याय। आधुनिक भारत का जो तीसरा अध्याय होगा उसमें हम लोग का मुख्य रूप से फोकस होगा कि ब्रिटिश सरकार की आर्थिक नीतियां, आर्थिक नीतियां, आर्थिक नीतियां, जैसे भू राजस्व नीति, भू राजस्व नीति। नंबर दो, कृषि का वाणिज्यीकरण, कृषि का वाणिज्यीकरण। नंबर तीन, भारतीय हस्तशिल्प उद्योगों का विनाश, उद्योगों का विनाश। और नंबर फोर, भारत से धन का निष्कासन, निष्कासन, जिसको हम द ड्रेन ऑफ वेल्थ भी कहते हैं, द ड्रेन ऑफ वेल्थ भी कहते हैं। यानी भारत में ब्रिटिश सरकार की आर्थिक नीतियां, इस अध्याय के अंतर्गत हमें जो सब टॉपिक है, ये तो मेन टॉपिक हो गया, ये हो गया मेन टॉपिक। अब इसके अंतर्गत जो सब टॉपिक्स है उसमें हम ले सकते हैं लैंड रेवेन्यू पॉलिसी, कृषि का वाणिज्यीकरण, भारतीय हस्तशिल्प उद्योगों का विनाश, भारत में धन का निष्कासन। ये जितने भी आप देख रहे हो बच्चों, सब टॉपिक्स इतना महत्वपूर्ण है कि मैं तो आपको कहना चाहता हूं कि आप इस लेक्चर को देखने के बाद पिछले पांच वर्षों में यूपीएससी ने जो सवाल पूछ रखा है उसको देख सकते हैं और देखने के बाद अनुमान लगा सकते हैं ये चारों के चारों कितना महत्वपूर्ण है। ऐसा कभी नहीं हुआ है इन चारों में से कोई ना कोई सवाल आपको मेंस में ना मिले, और मेंस के साथ ही साथ प्री में भी आप देखोगे इन अध्यायों से आपको सवाल मिल ही जाते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और यूपीएससी वैसे भी आप देखोगे कि आर्थिक जो टॉपिक है, जो जिनका संबंध अर्थव्यवस्था से है, उसमें पता नहीं उसको विशेष अभिरुचि होता है। ठीक है, ये नंबर थ्री हो गया। नंबर फोर, नंबर फोर में हम लेंगे बच्चों कि ब्रिटिश सरकार की सांस्कृतिक नीतियां, सांस्कृतिक नीतियां, इसमें हम अध्ययन करेंगे कि ब्रिटिश सरकार के संरक्षण में किस तरह से भारत में आधुनिक पश्चिमी अंग्रेजी शिक्षा का, अंग्रेजी शिक्षा का प्रचार प्रसार हुआ, प्रचार प्रसार हुआ। और इसके बाद ही और इसके साथ ही साथ ब्रिटिश सरकार के द्वारा किस तरह से भारत में व्याप्त बुराइयों को समाप्त करने के लिए कुछ कदम उठाए गए। यानी, यानी ब्रिटिश सरकार के, के सुधारवादी नीतियां, यानी धर्म हुआ, समाज हुआ इत्यादि। जैसे आप देखेंगे कि अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा का उन्मूलन किया गया, सती प्रथा का उन्मूलन किया गया। 1856 में देखेंगे आप कि विधवा पुनर्विवाह को कानूनी मान्यता दिया गया, कानूनी मान्यता प्रदान किया गया। इसके उन्मूलन में आप देखोगे लॉर्ड विलियम बेंटिक का मुख्य भूमिका था, जबकि विधवा पुनर्विवाह को कानूनी मान्यता प्रदान करने में देखोगे आप कि एक तरह से जो लॉर्ड कैनिंग है, जो लॉर्ड लॉर्ड कैनिंग है उसका विशेष भूमिका आपको दिखाई दे रहा है। तो ये अध्याय भी बहुत ही महत्वपूर्ण है और यहां से भी आप देखोगे कि हमेशा प्रश्न पूछे जाते हैं। ठीक है, अब आइए नेक्स्ट, अगला अध्याय होगा बच्चों ब्रिटिश काल में होने वाले विद्रोह, होने वाले प्रमुख विद्रोह, प्रमुख विद्रोह। आप देखोगे कि ब्रिटिश काल में मुख्य रूप से जो विद्रोह किए गए, क्योंकि ब्रिटिश सरकार के द्वारा शोषण किया गया, उनका जो नेचर था वो नस्लवादी था, प्रतिक्रियावादी था, शोषणकारी था, तो स्वाभाविक था कि लोगों के द्वारा विद्रोह किया गया। ऐसे विद्रोहों को हम तीन कैटेगरी में बांट करके अध्ययन कर सकते हैं। नंबर एक, किसान विद्रोह, यानी किसानों के द्वारा विद्रोह किया गया। दूसरा है जनजातीय विद्रोह, जनजातीय विद्रोह, और तीसरा है 1857 का महाविद्रोह, महाविद्रोह।
ठीक है, यानी इस टॉपिक में हम तीन सब टॉपिक के बारे में अध्ययन करेंगे। किसान विद्रोह हो गया, जनजातीय विद्रोह मतलब ट्राइबल रिवोल्ट हो गया, और तीसरा है 1857 का महाविद्रोह। ठीक है, इसके बाद अगला हमारा जो चैप्टर होगा, ठीक है, उसमें हम लोग आधुनिक भारत का निर्माण, आधुनिक भारत का निर्माण, यानी इसमें हम लोग अध्ययन करेंगे नाइनटीन शताब्दी में, यानी 19वीं शताब्दी में भारत में, भारत में धर्म प्लस समाज सुधार आंदोलन, सुधार आंदोलन, जैसे राजा राम मोहन राय, राजा राम मोहन राय, स्वामी दयानंद, विवेकानंद, सैयद अहमद खान। यानी बच्चों इस टॉपिक में हम लोग अध्ययन करेंगे कि आधुनिक हिंदुस्तान का निर्माण कैसे हुआ, आधुनिक हिंदुस्तान का निर्माण कैसे हुआ। हम इसलिए गुलाम हुए क्योंकि हम आधुनिक थे ही नहीं। हमारे समाज में राष्ट्रवादी चेतना का नितांत अभाव था, समाज बटा हुआ था, धर्म रूढ़िवादी था, शिक्षा पिछड़ा हुआ था, जिसमें तर्क बुद्धिवाद का भाव था। सबसे पहले नाइनटीन सेंचुरी में हमारे भारत में पुनर्जागरण हुआ। राजा राम मोहन राय, दयानंद, विवेकानंद जैसे लोगों ने अपने उपदेशों के माध्यम से, अपने आदर्शों के माध्यम से हमारे समाज को सामंतवादी मानसिकता से आजाद किया, मुक्ति प्रदान किया और तब जाकर के एक स्वस्थ भारत का निर्माण हुआ।
और उसी स्वस्थ भारत के माध्यम से आगे हम भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का गठन भी किए। तो ये चैप्टर ही बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यदि इसको आप नहीं समझते हैं तो हिंदुस्तान में राष्ट्रवाद का उद्भव, उद्भव कैसे हुआ और फिर राष्ट्रवाद जो है कैसे एक आंदोलन का रूप लिया, इसको समझने में आपको परेशानी होगी। इसलिए यह अध्याय भी हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आइए अब इसके बाद अगला अध्याय क्या होगा, भारत में राष्ट्रवाद का उद्भव एवं विकास, एवं विकास, यानी भारत में नेशनलिज्म कैसे पैदा हुआ और उसका विकास कैसे हुआ। जहां तक विकास का प्रश्न है तो इसके लिए हम इसे तीन अलग-अलग कालखंडों में बांट करके अध्ययन कर सकते हैं। पहला, कांग्रेस का गठन, कांग्रेस का गठन एवं उदारवादी चरण, उदारवादी या नरमपंथी चरण, जिसको हम रखते हैं 1885 से लेकर के और 1905 तक, 1905 तक। जो दूसरा फेज है उसको हम कहते हैं उग्रवादी चरण या गरमपंथी चरण कहते हैं, एक्सट्रीमिस्ट। इसका समय काल है 1905 से लेकर के और 1919 तक, ध्यान दीजिए। और तीसरा जो चरण है वह गांधीवादी चरण है, गांधीवादी चरण है, जिसका समय काल बहुत लंबा है, यानी 1919 से लेकर के और 1947 तक। ध्यान दीजिए, पूरे भारत में राष्ट्रवाद का उद्भव, उसका विकास को हम सुविधा के लिए हम तीन कालखंडों में बांट दिया है, जबकि इन तीनों के बीच में और भी कई धाराएँ हैं जिनको भी हमें अध्ययन करना होगा। जैसे आप देखेंगे इसी कालखंड में हमें अध्ययन करना होगा क्रांतिकारी क्रांतिकारी राष्ट्रवाद का विकास, क्रांतिकारी राष्ट्रवाद का विकास। जैसे आप देखेंगे उसमें आप देखते हैं एचआरए है, एचआरए हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन है, फिर बन गया HSRA Hindustan socialist republic association हो गया, है ना। इसी में देखेंगे अनुशीलन समिति हो गया, अनुशीलन समिति हो गया, अभिनव भारत हो गया, सावरकर वाला अभिनव भारत। यानी इसी कालखंड में हमें भारत में उन लोगों के बारे में, में भी अध्ययन करना है जो भले गांधीवादी जो मार्ग है, जो सत्याग्रह है, उस मार्ग को स्वीकार नहीं किए, लेकिन उनके द्वारा भी अपने बलिदान के माध्यम से अपने प्राणों की आहुति देकर के भारत के राष्ट्रीय आंदोलन में मुख्य भूमिका निभाया गया। तो इसका भी हमें अध्ययन करना होगा, ध्यान दीजिए। साथ ही साथ आप देखेंगे कि इसी कालखंड में भारत में साम्यवाद एवं समाजवाद का उद्भव, समाजवाद का उद्भव, उद्भव एवं विकास, यानी rise of communism and socialism in India, Bharat में, इसके बारे में भी हम अध्ययन करेंगे। ठीक है, ये भी टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगला टॉपिक का जहां तक प्रश्न है तो दो और टॉपिक्स हैं जिन्हें अध्ययन करना अनिवार्य होगा, क्योंकि प्रश्न वहां से भी पूछे जाते हैं। उसमें एक टॉपिक होगा 1773 से लेकर 1773 से लेकर, यानी इसे हम क्या कहते हैं बोलिए, इसे कहते हैं रेगुलेटिंग एक्ट कहते हैं, रेगुलेटिंग एक्ट कहते हैं। यहां से लेकर के और 1935 तक, 1935 तक ब्रिटिश काल में जितने भी संवैधानिक सुधार किए गए, संवैधानिक सुधार किए गए, संवैधानिक सुधार किए गए, उन सभी सुधारों के बारे में भी हमें अध्ययन करना होगा। उसमें आप देखेंगे एक तो 1773 है, 1784 है, इसके बाद 1813 है, 1833 है, 1853 है, 1858 है, इसके बाद 1861 है, इसके बाद 1892 है, इसके बाद 1909, फिर 1919 हो गया और फिर आ गया 1935। यानी 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11, 11 ऐसे एक्ट जो है पारित किए गए हैं ब्रिटिश सरकार के द्वारा भारत में। तो वहां से भी आप देखोगे कि हमेशा चाहे प्रारंभिक परीक्षा हो चाहे मेंस परीक्षा हो, मुख्य परीक्षा हो, दोनों स्तर के परीक्षाओं में वहां से भी सवाल पूछे जाते हैं। जब हम पढ़ाएंगे आपको उस समय हम उन प्रश्नों के बारे में भी चर्चा करेंगे जो इनसे संबंधित हैं और जो पहले के परीक्षाओं में पूछे गए हैं। हम ये भी बताएंगे उस समय कि ऐसे प्रश्न पूछे जाएंगे तो उनका आंसर कैसे आपको लिखना होगा। यानी हम पढ़ाई के साथ ही साथ जो आपका राइटिंग स्किल है, लेखन शैली है, उसके विकास में भी हम आपको सहायता करेंगे। ठीक है। अच्छा, अब अंतिम जो हमारे पास अध्याय बचा है, चैप्टर बचा है, वो है ब्रिटिश काल में, ब्रिटिश काल में प्रमुख गवर्नर जनरल कहां पर? भारत में। यानी पूरे ब्रिटिश साम्राज्य के दौरान कुछ ऐसे भारत में प्रशासक आए जिनको हम पहले कहते थे गवर्नर जनरल, गवर्नर जनरल कहते थे, और बाद में इनको हम कहने लगे वायसराय ऑफ इंडिया। क्या? Viceroy of India since 1858। जब हमारे पास 1857 का रिवोल्ट हुआ और उसके बाद हिंदुस्तान में ब्रिटिश साम्राज्य समाप्त कर दिया गया और हिंदुस्तान के शासन का दायित्व सीधे ब्रिटिश क्राउन के हाथ में दे दिया गया, उस समय से भारत में जो गवर्नर जनरल होता था उसका नाम हो गया वायसराय ऑफ इंडिया।
तो हमारे भारत में कुछ ऐसे वायसराय और ब्रिटिश गवर्नर जनरल हुए जिनका आधुनिक भारत के निर्माण में उनकी भूमिका को हम रेखांकित कर सकते हैं। बच्चों ध्यान देना, यहां पर एक सवाल भी है, अभी हम चर्चा करते हैं आपको। पहले हम उन लोगों का नाम जो है आपके सामने प्रस्तुत करते हैं जिन्होंने आधुनिक भारत के निर्माण करने में भूमिका निभाया है। जैसे एक नाम तो हम रखते हैं लॉर्ड क्लाइव, एक नाम तो यही हो गया लॉर्ड क्लाइव, नंबर एक। नंबर दो है वारेन हेस्टिंग, वारेन हेस्टिंग। तीसरा नाम है लॉर्ड कॉर्नवालिस, लॉर्ड कॉर्नवालिस। इसके बाद चौथा लॉर्ड वेलेजली, पांचवा Lord William Bentinck, number six Lord Dalhousie, number seven Lord Lytton, number eight Lord Ripon, number now nine Lord Curzon, Lord Curzon. यानी ऐसे हमने नौ ऐसे गवर्नर जनरल भारत में हमने चुना है जिनका भारत में आधुनिक भारत के निर्माण में जिनकी भूमिका दिखाई हमें देती है। लेकिन यहां पर ध्यान यह रखना है बच्चों कि जितने भी ये प्रशासक हैं, I mean British governor general हैं, ये बेसिकली क्या थे? साम्राज्यवादी थे। ये सब के सब क्या थे? साम्राज्यवादी थे। यानी ये इंपीरियल रूलर थे, इंपीरियल रूलर थे। इनका पहला उद्देश्य था हिंदुस्तान में ब्रिटिश साम्राज्य को महफूज करना। हिंदुस्तान का जो संसाधन है वह ब्रिटिश लोगों के हाथ में बना रहे, इनका सबसे पहला उद्देश्य था।
और सबसे अंतिम उद्देश्य भी यही था। तो इनके द्वारा जो भी अच्छे काम किए गए, जैसे मान लो रेलवे का निर्माण हुआ, किसके द्वारा? किसके द्वारा हुआ? तो आप कहेंगे लॉर्ड डलहौजी के द्वारा। जैसे दूसरा है कि भारत में अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत किसके द्वारा? तो आप कहेंगे लॉर्ड विलियम बेंटिक के द्वारा, ठीक है ना। तो ये जितने भी अच्छे कार्य हैं वह इसलिए नहीं किया गया कि ये लोग चाहते थे कि हिंदुस्तान को हम एक आधुनिक राष्ट्र बना दें, आधुनिक राष्ट्र हम बनाने में सहायता करें। यह इनका गोल नहीं था और हो भी नहीं सकता था। कभी भी साम्राज्यवाद, कभी भी साम्राज्यवाद, साम्राज्यवाद और आधुनिकीकरण, आधुनिकीकरण कभी एक साथ नहीं चल सकते हैं। या तो ये रहेगा या तो ये रहेगा, दोनों एक साथ नहीं रह सकते। और चूंकि ये लोग साम्राज्यवादी थे तो इनका कभी उद्देश्य हो ही नहीं सकता था कि साहब हम हिंदुस्तान को आधुनिक राष्ट्र बनाना चाहते हैं। हाँ, जो इनके द्वारा प्रयास किया गया वह इसलिए किया गया ताकि हम अपनी पकड़ को यहां पर मजबूत कर सकें। अब इसके बारे में डिटेल्स हम तब बताएंगे जब हम इसके बारे में चर्चा करेंगे। अभी चर्चा करने से क्या होगा कि विषयांतर हो जाएगा। ठीक है बच्चों, तो सब मिलाकर के हमारा जो मुख्य टॉपिक है यही है। और जितने अध्यायों का हमने आपके सामने एक तरह से चर्चा किया उन सबको हम लोग बारी-बारी से अध्ययन करेंगे। ठीक है, एक बात और देखिए, आपके मन में एक सवाल होगा और होता भी है, चूंकि हमने ऑफलाइन क्लास बहुत लिया है। ऑफलाइन क्लास में बच्चे हमेशा पूछते हैं सर कैसे पढ़ा जाए, आ, हमने सेल्फ स्टडी किया है सर लेकिन भूल जाते हैं, कोई चीज़ पढ़ते हैं और लंबे समय तक दिमाग में नहीं रहता है सर, हम कैसे करें। बच्चों ध्यान देना, हम इसलिए भूलते हैं, हमें कोई चीज इसलिए याद नहीं रहता है या जटिल प्रतीत होता है, उसका कारण यह है कि हम कहानी को समझने का प्रयास नहीं करते हैं। हम कहानी को समझने का हम प्रयास नहीं करते हैं, प्रयास नहीं करते हैं। तो हम करते क्या हैं, हम उस कहानी से संबंधित जो तथ्य है, जो व्यक्ति है, जो टाइम है, जो समय है, जो स्थान है, इन सबको हम रटने का प्रयास करते हैं, इन सबको हम रटने का प्रयास करते हैं, रटने का प्रयास करते हैं। देखिए, कोई भी घटना होती है, कोई भी घटना उठाइए तो उसमें मुख्य बात क्या होता है, उसमें एक प्लेयर होता है, यानी एक व्यक्ति होता है, जैसे गांधी जी हो गए। एक समय होता है, जैसे गांधी का पहला जो आंदोलन था असहयोग आंदोलन था, 1920 और 22 हो गया, समय हो गया। स्थान कहां से आंदोलन शुरू किया गया, उसमें क्या-क्या हुआ। तो हर जो है घटना में एक समय होता है, एक पात्र होता है, एक प्लेस होता है और कुछ उसमें प्रोग्राम्स होते हैं कि हम क्या करने वाले हैं। तो बच्चे करते क्या हैं कि इन चीजों को रटने का प्रयास करते हैं। अब जब तक पढ़ते रहते हैं तब तक लगता है याद है, और दो दिन के बाद क्या होता है कि वो सारी चीज उनके दिमाग से निकल जाता है, इसलिए कि उन्होंने समझने का प्रयास नहीं किया। बच्चों ध्यान देना, मेरा प्रयास होगा कि जब हम कभी टॉपिक पर चर्चा करेंगे, कोई भी टॉपिक हम लेते हैं, तो मेरा सबसे पहला प्रयास होगा उस टॉपिक को कई छोटे-छोटे भागों में बांट देना, यानी कई छोटे-छोटे छोटे-छोटे भागों में बांटना, भागों में बांटना, उसे कई भागों में बांट दिए। और इसके बाद प्रत्येक भाग पर हम क्या करेंगे, प्रकाश डालना शुरू करेंगे, प्रत्येक भाग पर। ठीक है, अब इसमें हम क्या करेंगे, इसमें हम ये करेंगे कि जो मूल टॉपिक है उसमें सबसे महत्वपूर्ण तथ्य क्या-क्या है, उसके मेन फैक्ट्स क्या-क्या है। पहला नंबर, उसका फैक्ट क्या-क्या है, उसमें तथ्य क्या-क्या है, और साथ में उस घटना से संबंधित अवधारणा क्या है, यानी उसका कंसेप्ट क्या है। उसका कंसेप्ट का मतलब होता है अवधारणा, अवधारणा। ठीक है, तो हमारे पास क्या-क्या हो गया बच्चों, ध्यान देना। हमारे पास हुआ कि उस घटना से संबंधित हमारे पास तथ्य क्या है, नंबर एक। उस घटना के पीछे अवधारणा क्या है, नंबर दो। अब हम क्या करेंगे, ये रहा तथ्य और ये रहा अवधारणा, इन दोनों को हम जोड़ देंगे।
यानी फैक्ट प्लस कंसेप्ट, इसको हम जोड़ देंगे। जब दोनों को हम लिंक करेंगे, जोड़ेंगे, तो इन दोनों को मिलाकर क्या बनेगा? कहानी बनेगा। क्या बनेगा? कहानी का निर्माण होगा, कहानी का निर्माण होगा। अब सोचिए, दोनों को चूंकि हमने जोड़ा है, उससे कहानी बनाया है। अब इस कहानी को हम याद रखेंगे, ये चूंकि कहानी है, और जब कहानी याद रहेगी तो यह संभव नहीं है बच्चों, असंभव है मान लो कि आप कभी कहते हो कि सर हमने फैक्ट भूल गए, हम सर हमारा तथ्य उस समय दिमाग से हट गया, निकल गया, यह संभव हो ही नहीं सकता। कारण कि जो तथ्य है वह कहानी का भाग है, और जब कहानी आपके दिमाग में है तो तथ्य कभी आपका साथ नहीं छोड़ सकता। मेरा प्रयास यही होगा। साथ में हमारा प्रयास और क्या हो सकता है? हमारा प्रयास यह भी होगा कि जब कोई टॉपिक हम समाप्त करते हैं तो समाप्त करने के बाद, ध्यान दीजिए, समाप्त करने के बाद उस टॉपिक से पिछले पांच वर्षों में यूपीएससी ने सवाल क्या-क्या किया है, पिछले पांच वर्षों में पीसीएस यूपी में सवाल क्या पूछे गए हैं, उनके ऊपर भी प्रकाश डालना, उनके ऊपर भी प्रकाश डालना कि भाई टॉपिक ये है, टॉपिक क्या है, 1857 है, और इस टॉपिक से 2016 में, 2019 में, 2021 में यूपीएससी ने ये ये सवाल पूछा है। तो उससे अनुमान लगेगा कि यूपीएससी उस टॉपिक से किस तरह का सवाल पूछ रहा है, ताकि हम यह एक गेस कर ले, अनुमान बना सकते हैं कि साहब 2022 में अब जो 1857 का रिवोल्ट है वहां से क्वेश्चन जनरेट होगा, तो अब इस तरह का क्वेश्चन पूछा जाएगा। हमारे अंदर क्या होगा, अनुमान लगेगा। और इसी बात को बच्चे लोग कहते हैं कि मेरा किस्मत ने सहायता दे दिया। किस्मत नहीं होता है, होता यह है कि आप इतना वैज्ञानिक ढंग से पढ़ते हो, आपकी जो प्रिपरेशन होती है इतना सिस्टमेटिक होता है, इतना साइंटिफिक होता है कि आप प्रश्न, आप जो है एग्जाम देने से पहले अनुमान लगा लेते हो कि अगले एग्जाम में सवाल किस तरह से पूछे जाएंगे। यही मेरा पूरा जो है, अ, प्रोग्राम होगा। ठीक है बच्चों।